Guys, welcome to JKSSB online tutorial. Well, आज की वीडियो लेक्चर में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं अपना न्यू सब टॉपिक जिसका नाम है community. ऑलराइट, लास्ट वीडियोस में हमने सोसाइटी को कवर करा, जिसमें हमने सोसाइटी के मीनिंग, definition, फीचर्स, देन उसके बाद टाइप्स एंड लास्ट में हमने एमसीक्यूज करे, और ताकि आपका पूरा टॉपिक अच्छे से कवर हो जाए, आपको अंडरस्टैंड हो जाए और आप लोगों को आई थिंक मज़ा भी आया उसमें। और थैंक यू सो मच, आपने उन वीडियोस को इतना ज़्यादा प्यार दिया। ऑलराइट, सो फाइनली आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा न्यू सब टॉपिक जिसका नाम है community. ओके, और मैं इस community को भी इस तरह से आपको समझाऊंगा कि एक एक चीज़ आपके माइंड में फिट हो जाए, कोई मैटर नहीं करता आप साइंस बैकग्राउंड से हो, कॉमर्स हो। ओके, तो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप लोग Female Supervisor Exam में हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेना चाहते हैं, मैं अगेन बोलता हूँ हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो आप लोग ज्वाइन करें हमारा Female Supervisor Course। इस कोर्स में हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे पूरा कंप्लीट, कंप्लीट कोर्स, ठीक है, जिस विथ, विथ वीडियो लेक्चर्स, जिसमें वीडियो लेक्चर्स होंगे, प्लस आपको पूरे के पूरे कंप्लीट, अ, सिलेबस के नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ आपको पूरे कंप्लीट सिलेबस के हम लोग एमसीक्यूज प्रोवाइड करेंगे, प्लस पूरे कंप्लीट सिलेबस के आप लोगों को टेस्ट सीरीज़ जो है वो प्रोवाइड करेंगे। ये सारी चीज़ें आपको कंप्लीटली हम लोग अपने कोर्स में प्रोवाइड करेंगे। ऑलराइट, और ये पूरा कंप्लीट जो कोर्स है ये दो ढाई महीने या तीन महीने में हम लोग कम-, कवर करेंगे अच्छे से सीक्वेंस के साथ, और उसके बाद साथ साथ में आप लोगों का रिवीजन जो है वो हम करवाएंगे टेस्ट सीरीज़ की फॉर्म में। तो ये अगर आप लोग हमारा Female Supervisor Course ज्वाइन करते हैं तो आप लोग मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाओगे। ओके, तो मैं best of the best content जो है वो आपको प्रोवाइड करूंगा ताकि आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। और, अ, बाकी आप लोगों ने मेरा लेक्चर देख ही लिए। Okay, so I just want कि जितने भी कैंडिडेट जो जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं करा, ज्वाइन करने के लिए आप मैसेज कर सकते हैं मेरे WhatsApp number 7006332724 पे। और आपको सिर्फ सुपरवाइज़र कोर्स लिखना है, ना आपने हेलो लिखना है ना आपको हाई लिखना है, आपको लिखना है सुपरवाइज़र कोर्स। जैसे आप लिखोगे आपको उसी टाइम पे लिंक मिल जाएगा, आपको ऐप इंस्टॉल करनी है एंड कोर्स को बाय करना है, ठीक है। अभी ऑफर भी चल रहा है जिसमें हम लोग पूरा फुल कोर्स सिर्फ ट्रिपल नाइन में प्रोवाइड कर रहे हैं। मतलब ऐसे को-, कोर्स की जो प्राइस है वो थ्री थाउजेंड है, लेकिन अभी दो दिन हमने और एक्सटेंड करे हैं, इन दो दिनों में प्राइस जो है वो ट्रिपल नाइन ही रहेगा। तो ज्वाइन करने के लिए इस नंबर पे अभी मैसेज करो और ज्वाइन करो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम community का टॉपिक। community में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, चलिए सबसे पहले हम बात करें तो community में हम बात करेंगे सबसे पहले मीनिंग की। मीनिंग पढ़ेंगे, मीनिंग के बाद definition करेंगे क्योंकि definition इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। Then उसके बाद मेन एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं community के वो हम देखेंगे। फिर उसके बाद फीचर्स जो हैं, कौन-कौन से फीचर्स हैं, क्योंकि फीचर से भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। Then उसके बाद हम एमसीक्यूज पढ़ेंगे ताकि हमने जो भी चीज़ें, जो भी टॉपिक यहाँ से कवर करें वो डायरेक्ट एमसीक्यूज की फॉर्म में मैं आप, आपके साथ शेयर करूँ विद एक्सप्लेनेशन, विद एक्सप्लेनेशन, ताकि आपको किसी चीज़ का कोई डाउट ना रहे। और फिर लास्ट में टेस्ट सीरीज जो है वो स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पेड बैच में सोसाइटी का जो टेस्ट सीरीज़ है वो एक दो दिन में हम अपलोड कर देंगे पेड बैच में। बाकी community के जैसे हम कवर करेंगे उसके बाद इसका भी टेस्ट जो है वो अपडेट कर देंगे ताकि आप लोगों को अपनी परफॉर्मेंस जो है वो मिलती रहे। क्लियर है? ओके। देखो, आप सबको स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं कि आपके community में से जो मार्क्स हैं वो एक नंबर का आना है, पेपर में एक नंबर का community से पूछा जाना है। तो हम लोग पढ़ेंगे भी उस तरह से कि हमारा ये एक नंबर जो है वो हमें आ जाए, ना कि हमें पीएचडी करनी है। मैं पहले बता दूं कि बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं उनको लगता है चीज़ें कम हैं, ज़्यादा है। मेरे, मेरे, मेरे ख्याल में, मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस पे चीज़ें ना ही कम होती हैं ना ज़्यादा होती हैं, चीज़ें हमेशा रेलेवेंट होती है। अगर आप रेलेवेंट चीज़ें करके जाते हो एग्जाम पॉइंट में तो आपका नंबर जो है वो आते हैं, ठीक है। चलिए
meaning of community से। तो community का मीनिंग इस ऐसे तो बहुत सारी ये रिटर्न फॉर्म में लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको खुद इसका पर्सनल एक सिंपल वे में मीनिंग बताऊंगा, फिर उसके बाद हम ये सारी चीज़ें जो है वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखो मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये जो रिटर्न फॉर्म में चीज़ें लिखी होती है ना, ये हमेशा हर जगह पे अलग-अलग होगी। तो it's very important कि आप लोगों को माइंड में कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, आपको मतलब पता होना चाहिए, सो that कि एग्जाम में किसी भी रिटर्न फॉर्म में किसी भी तरह किसी भी लैंग्वेज में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, आप लोग उसका आंसर दो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम लोग, मैं आपको सिंपल वे में community का मतलब जो है वो समझा देता हूँ। तो community का मतलब समझाने से पहले मुझे थोड़ा सा आप लोगों को सोसाइटी जो है उसको रिकैप करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब सोसाइटी के साथ जो मैंने पढ़ाया है उसी के साथ रिलेट करके आप लोगों को मैं community का जो मीनिंग है वो बताऊंगा, ओके। देखो सबसे पहले हमने community के बारे में क्या पढ़ा कि community क्या है। Community जो है that is a web of social relationship, यही है ना, social relationship, web of social relation. For example कैसे, सुनिए, वेब ऑफ सोशल रिलेशनशिप किस तरह से है मैं बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूँ, ठीक है, आ, मैं जिस भी एरिया में रहता हूँ, अब यहाँ से अगर मैं बाहर निकलूंगा, वहां पे अगर कोई भी इंसान है, कोई भी बंदा है, तो आते जाते क्या होता है, इंटरेक्शन होती है, हाय हेलो होता है। मतलब डेली आप कहीं किसी जगह से निकल रहे हो भाई, वहां जो बंदे होते हैं ना, ऑटोमेटिकली जान पहचान हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह से सोसाइटी में क्या होता है, एक सोशल रिलेशनशिप का वेब होता है। क्लियर है, पहली चीज समझ आई। दूसरी जो हमने सोसाइटी में पढ़ी वो ये कि सोसाइटी में क्या है, ग्रुप ऑफ पीपल है, ठीक है, ग्रुप ऑफ पीपल है who shared common culture and territory, है ना, who share common culture कॉमन कल्चर एंड टेरिटरी, ये चीज पढ़ी थी। कॉमन कल्चर का मतलब क्या है? अब बहुत सारे लोगों को इस कल्चर का मीनिंग नहीं पता। लोगों को लगता होगा कि कल्चर सिर्फ वही होता है जो लोग हम मतलब जो रीति रिवाज होते हैं या उसी को कल्चर बोलते हैं। ऐसा नहीं है भाई। अगर हम सोशियोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से कल्चर को देखेंगे तो आप लोगों का बिहेवियर, आप लोगों की बोली, आप लोगों का रोल, आप लोगों के रिचुअल, ये सब कुछ आपके कल्चर के अंदर आता है। आप बोलोगे कैसे? सुनो, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं जिस एरिया में रहता हूँ ना, देखो मैं डोगरा हूँ, तो मैं जिस एरिया में रहता हूँ तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे मुस्लिम भी मेरे फ्रेंड्स हैं, तो वो मुस्लिम भी डोगरे बोल डोगरी बोलते हैं, ठीक है, वो मुस्लिम भी डोगरी बोलते हैं। तो वो ये इंटरेक्शन जो होता है ना, ये भी आपके लैंग्वेज जो होती है ना, ये भी आपके कल्चर के अंदर आती है इन टर्म ऑफ सोशियोलॉजी, ठीक है। इन टर्म ऑफ सोशियोलॉजी आप लोगों का जो ये जो लैंग्वेज होती है ये भी आपके कल्चर में आती है। ओके, आप किस तरह से इंटरेक्शन करते हो, इंटरेक्शन जो होती है वो भी आप लोगों के कल्चर में आती है। तो लोगों के माइंड में सिर्फ एक चीज होती है कि कल्चर मतलब एक जैसा जो लोग रीति रिवाज करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और टेरिटरी मतलब मतलब सेम जगह पे जो लोग रहते हैं। अब वही मैंने आपको बता दिया कि सोसाइटी को अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में आपको एक्सप्लेन करूं तो कहने का मतलब ये कि मैं जैसे जम्मू में रहता हूं, जम्मू में एक पर्टिकुलर जगह है, मैं वहां पे रहता हूं, ठीक है। अब मैं जिस जगह पे रहता हूं वहां पे मैं हिंदू हूं, बहुत सारे मुस्लिम भी हैं, बहुत सारी अलग community के लोग भी हैं। community मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, अभी मैं community बताऊंगा आपको। मतलब जैसे बहुत सारे मुस्लिम भी है, बहुत सारे क्रिश्चियन भी होंगे, है ना, बहुत सारे ऐसी जात के हैं जिनको मुझे पता भी नहीं। लेकिन अब जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग डेली में अपने घर से बाहर निकलता हूँ कहीं जाने के लिए, तो कुछ लोगों के रास्ते में घर है या लड़के खड़े होते हैं या जिनके साथ मैं स्कूल वगैरह या आगे पीछे, तो क्या है कि हम लोगों के बीच में एक इंटरेक्शन हो गई, जिस वजह से एक सोशल रिलेशनशिप बन गया एंड हम लोग एक ही जगह पे रहते हैं। और वो चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, अगर हम एक ऐसी जगह पे रहते हैं कॉमनली, तो यहाँ पे अगर डोगरी बोला जाता है तो मैक्सिमम डोगरी बोले जाते हैं। तो ये सारी चीजें जब कलेक्टिवली होती है तो उसको क्या बोला जाता है, उस चीज को हम बोलते हैं सोसाइटी। क्या बोलते हैं? सोसाइटी। लेकिन जब हम बात community की करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेसिफिक हो जाता है, ठीक है, स्पेसिफिक हो जाता है। अब कैसे, सुनो। अब ये जो सोसाइटी है ना, सोसाइटी सोसाइटी इत, इतनी बड़ी सोसाइटी है और सोसाइटी के अंदर बहुत सारी कम्युनिटीज होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज होती हैं। लेकिन अब जिस पर्टिकुलर एरिया में आप लोग रहते हो वहां पे जिस तरह का वातावरण होता है, लोग उसी तरह से बिहेव करते हैं। अब जैसे यहाँ पे क्या है कि मैं जिस जगह पे रहता हूँ, हम यहाँ पे मैक्सिमम डोगरे हैं, तो यहाँ पे मुस्लिम बंदे जो मेरे फ्रेंड है वो भी डोगरी बोलते हैं, समझ आई। लेकिन community में क्या होता है, community जो है वो एक स्मॉलर यूनिट है सोसाइटी का, मतलब एक छोटा सा पार्ट चला जाता है सोसाइटी का। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग बोलते हैं मुस्लिम community, है ना, हिंदू community, हिंदू community, ओके, देखो ये तो हो गया रिलीजन बेसिस पे, हिंदू community, मुस्लिम community. अब इसी तरह से डिफरेंट डिफरेंट बेसिस के ऊपर, जैसे आ, जैसे प्लेसेस की अगर हम बात करें तो जो लोग पुराने सेम गांव में रहते गांव में रहते, ठीक है, वो उस गांव का मतलब एक पर्टिकुलर गांव में रहते हैं, ठीक है, तो वो वहां की चीजें शेयर करते हैं, लाइक उस गांव के ट्रेडिशन बिलीफ्स को शेयर करते हैं, ठीक है, तो वो हो गया आपकी गांव की community. अब बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं, जैसे बहुत सारे आ, ऐसे बंदे भी होते हैं जो सोशल मीडिया पे, जैसे आप लोगों का फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, यहाँ पे भी लोगों ने community बनाई होती है ना। ये लोग क्या करते हैं, ये लोग इंटरेक्ट ऑनलाइन इंटरेक्शन करते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है, तो वो क्या हो गया, ऑनलाइन community हो गया, ठीक है। लेकिन community का ना एक बेस्ट पार्ट है, मतलब इसका एक जो मेन फीचर है जो इसको मतलब जिसके थ्रू हम लोग इसे बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, वो है वी फीलिंग। क्या? We feeling. अब we feeling का मतलब क्या होता है? We feeling का मतलब होता है अपनापन, ठीक है। और उसके साथ साथ इसमें आता है कोहेसिवनेस। कोहेसिवनेस का मतलब होता है यूनिटी, ठीक है। मतलब जब हम पर्टिकुलर community की बात करते हैं तो वहां पे क्या होता है, वहां आ, मतलब एक अपनापन झलकता है। सोसाइटी में क्या है, मैं जिस जगह पे रहता हूँ, जो मेरा फ्रेंड सर्कल है, क्या पता वो हिंदू है, मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, ठीक है, कोई पता नहीं, लेकिन हम लोग एक जगह पे रहते हैं, अच्छी खासी बातचीत होती है, वो हम हमारे जैसे बोली बोलते हैं, हम एक दूसरे के साथ कहीं घूमने शूमने जाते हैं, तो वो क्या है, वो सोसाइटी है। लेकिन अगर हम लोग community की बात करें तो community में हम लोग पर्टिकुलर चले जाते हैं, मतलब सिर्फ वही लोग जो एक जैसी बोली बोलते हैं डिट्टो, जहाँ उनका एक जैसा रिलीजन है, जहाँ जो लोग एक जगह पे काम करते हैं, या जो लोग एक आ, मतलब एक तरह एक प्लेटफॉर्म पे इंटरेक्शन करते हैं, ठीक है, उनको क्या बोला जाता है, उनको बोला जाता है community. community क्या है? Community is a social unit. ये स्मॉल पार्ट है सोसाइटी का। क्लियर है? मुझे उम्मीद है कि अब आपको पता लग गया होगा। लेकिन एक चीज और, जैसे सोसाइटी है फॉर एग्जांपल, अब अगर कोई फॉर एग्जांपल मेरा किसी के साथ कोई मतलब ऐसे होता ना तू तू मैं मैं होना, मतलब कोई बातचीत होना अगर हो जाती है तो कहाँ किसको फर्क पड़ेगा भाई, ठीक है, कोई मेरे बारे में बोलता है या मैं किसी के बारे में बोलता हूँ, क्या फर्क पड़ता है। लेकिन community में वो चीज़ नहीं होती। community में वो we feeling बहुत होती है, मतलब बिलोंगिंगनेस, अपनापन जो है ना वो बहुत होता है। मैं भी एक्सप्लेन करूंगा इसको, don't worry. और वहीं पे कोहेसिवनेस की अगर हम बात करें तो मतलब एकजुटता बहुत होती है सोसाइटी में, एज अ होल वैसा नहीं होता, ठीक है। हाँ रिलेशनशिप होता है बट उतना अपनापन या उतनी यूनिटी नहीं होती। लेकिन community की जब हम बात करें ना, community में दो फीचर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट we feeling and दूसरा कोहेसिवनेस। क्लियर है? यहाँ तक कुछ डाउट अगर होगा तो मुझे बोल देना। मेरा मेन मकसद है आप लोगों को कंसेप्ट क्लियर कराना, क्योंकि बाकी जो राम कहानी लिखी हुई है ना नीचे, उसका तब तक कोई मतलब नहीं जब तक आपको community वर्ड आपके माइंड में ना पहुंच जाए। क्लियर है?
मैं फिर एक बार रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना। देखो क्या लिखा है कि सोसाइटी जो है वो वेब ऑफ सोशल रिलेशनशिप है, मैंने बहुत अच्छे समझाया किस तरह से है, ठीक है। अब उसके बाद मैंने लिखा who share common culture and territory. Culture के बारे में मैंने आपको बता दिया, मतलब जिस जगह पे हम रहते हैं, चाहे किसी भी रिलीजन का बंदा हो, अगर वो सेम डोगरी, मतलब सेम डोगरी बोल रहा है, हमारे जैसा चल रहा है, मतलब इंटरेक्शन कर रहा है, बिहेव कर रहा है, हम जैसे मतलब एक जैसे हम लोग रिचुअल्स जो है वो भी कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल भाई दिवाली, रक्षाबंधन होती है तो मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स सब गुड्डी चढ़ा रहे होते हैं, ठीक है। मतलब हमारे अगर दस घर दस घर जो है वो डोगरों के, अगर चार घर वहां पे मुस्लिम्स के हैं तो वो भी हमारे जैसा ही बिहेव करते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये इसको क्या बोलते हैं, एज अ होल क्या बोलते हैं, बोलते हैं सोसाइटी। बट जब हम community की बात करते हैं, community में बहुत पर्टिकुलर हो जाता है, ठीक है, बहुत पर्टिकुलर हो जाता है। जैसे Muslim Muslim community, Hindu Hindu community, ठीक है। अब आ, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज सोसाइटी और community के बीच में सबसे बड़ा डिफरेंस ये कि community जो है वो एज अ होल नॉर्मल होता है, ठीक है, इसमें कोई वो अपनापन या उतना ज़्यादा यूनिटी वाला वो सीन नहीं है, ठीक है। अगर बीच में कोई सीन हो भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ये community में वी फीलिंग बहुत होती है, मतलब अपनापन बहुत होता है, ठीक है। मतलब community को अगर आप हिंदी में बोलोगे ना तो इसका मतलब होता है बिरादरी, ठीक है। तो बिरादरी वर्ड से आपको पता लग गया कि एक बिरादरी और वो समझ गए ना आप, तो उनमें कितना अपनापन होगा, चाहे वो कहीं पे भी रहता हो, तो उसको बोलते हैं, उस वर्ड को बोलते हैं। इसीलिए community में एक तो बिलोंगिंगनेस, वी फीलिंग और दूसरा कोहेसिवनेस, एकजुटता होती है। ओके, यहां तक क्लियर है आपको? अब हम बात करते हैं, देखो आपको मैंने नाइन्टी परसेंट जो है, नाइन्टी हंड्रेड परसेंट जो है आपका community और सोसाइटी जो है, सोसाइटी को फिर से रिवाइज करा दिया और community को आपके ये रिलेट करके सोसाइटी से आपको मीनिंग बता दिया। चलिए अब हम पढ़ते हैं जो भी हमने लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये है भाई मीनिंग आप लोगों का community का। अब community का मीनिंग इन्होंने किस तरह से लिखा सुनिए। देखो ये जो लैंग्वेज लिखी है ना, जो आप लोग पढ़ रहे हो यहाँ पे, ये जो लैंग्वेज लिखी है भाई, ये लैंग्वेज जो है ना ये हर जगह पे डिफरेंट हो जाती है, ठीक है। मैं हमेशा आप लोगों को एक चीज बोलता हूं कि भाई नोट्स बनाओ, नोट्स बनाओ, क्यों? ताकि आप लोगों को चीजें याद रहें। चीजें हमेशा वही याद रहती है जो अपनी लैंग्वेज में अपने नोट्स बनाए होते हैं। और, और ये नोट्स आप इस तरह से अगर आप डायरेक्ट प्रिंट आउट कराओगे ना तो उससे प्रॉब्लम क्या होती है कि एग्जाम में सेम लैंग्वेज को नहीं पूछा जाता, ठीक है। Community का जो मैंने आपको मीनिंग बताया, मीनिंग वही है, लेकिन अगर आप उसको डिफरेंट डिफरेंट जगह पे उसके नोट्स देखोगे ना, मतलब लैंग्वेज देखोगे ना, रिटर्न लैंग्वेज किस लैंग्वेज में लिखा हुआ है, हर जगह आपको डिफरेंस मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए आपको सिर्फ इतना बोलूंगा कि खुद के नोट्स बनाओ और मेन फोकस करना आपको माइंड में अंडरस्टैंड करने का, क्योंकि अगर कंसेप्ट आपको, कंसेप्ट का मीनिंग आपको अंडरस्टैंड हो गया तो आपको किसी भी फॉर्म में क्वेश्चन पूछ लिया जाए आप आराम से आंसर दोगे, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं जो भी रिटर्न फॉर्म में लिखा हुआ है, मैंने मीनिंग आपको बता दिया। अब रिटर्न फॉर्म में जो चीजें लिखी हैं वो आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्या लिखा हुआ है कि community जो है वो एक सोशल यूनिट है, ठीक है। यूनिट मतलब एक छोटा सा हिस्सा, किसका? सोशल मतलब सोसाइटी का।
ओके, जिसमें क्या होता है, ग्रुप ऑफ लिविंग थिंग्स, मतलब ग्रुप ऑफ पीपल्स उसमें होते हैं, who shared socially significant characteristics. Characteristics significant क्या होता है? सिग्निफिकेंट का मतलब होता है इंपॉर्टेंट, ठीक है। ओके, सोशली मतलब सोसाइटी में, ठीक है। सोसाइटी के कुछ सिग्निफिकेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होता है फीचर्स, ठीक है। फीचर्स को अगर मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूं, जैसे किसी, जैसे मेरे फीचर बहुत अच्छे हैं फॉर एग्जांपल, है ना, तो मतलब इसी तरह से सोसाइटी में क्या-क्या चीजें, क्या-क्या फीचर्स हैं, अब आपको समझ लग गया होगा, ठीक है। तो देखो अब इन्होंने क्या लिखा है कि community जो है वो एक सोशल यूनिट है, मतलब सोसाइटी का एक यूनिट है, एक हिस्सा है, मतलब ग्रुप ऑफ पीपल्स का, ग्रुप ऑफ पीपल्स उसमें होते हैं, ओके। जो लोग क्या करते हैं, कुछ सिग्निफिकेंट कैरेक्टरिस्टिक्स को शेयर करते हैं। अब वो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन से, फीचर्स कौन से, वो जगह भी हो सकती है, सेट ऑफ नॉर्म भी हो सकते हैं, कल्चर भी हो सकता है, रिलीजन भी हो सकता है, वैल्यूज भी हो सकते हैं, कस्टम भी हो सकता है और या आइडेंटिटी भी हो सकती है, ठीक है। मतलब एक ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है, एक स्मॉल यूनिट जो आपस में कॉमन, ठीक है, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स को शेयर्ड करता है, ठीक है। वो कॉमन फीचर्स कौन कौन से हैं? प्लेसेस हो गया, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ लोग गांव में रहते हैं तो कुछ लोग शहर में रहते हैं, ठीक है, गांव की community हो गई, शहर की community हो गई, ओके। उसके बाद सेट ऑफ नॉर्म्स, कल्चर के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ। जैसे रिलीजन के बेसिस पे अगर हम community देखें तो Muslim community, Hindu community, Christian community, ठीक है। वैल्यूज के बेसिस पे, कस्टम एंड आइडेंटिटी के बेसिस पे, ठीक है। समझ आया यहाँ तक? चलिए मैं एक बार फिर से इसको रिपीट कर रहा हूँ सो that कि आपको फिर से क्लियर हो जाए। Community एक सोशल यूनिट को बोला जाता है, सोसाइटी के एक छोटे से हिस्से को बोला जाता है। अब आपको एक चीज बताता हूँ, अगर सपोज ये सोसाइटी है ना, तो इसमें बहुत सारी कम्युनिटीज आती हैं, ठीक है, बहुत सारी कम्युनिटीज आई हैं। समझ आई आपको? समझ आई? एक सोसाइटी के अंदर बहुत सारी कम्युनिटीज आती हैं, इसीलिए हम लोग community को एक सोशल यूनिट बोलते हैं, ठीक है, सोसाइटी का एक हिस्सा, ओके। और मतलब उसमें कौन होता है? ग्रुप ऑफ पीपल। इसमें भी ग्रुप ऑफ पीपल है, लेकिन सोसाइटी जो है वो ब्रॉडर सेंस में होती है, बड़े सेंस में होती है, और community जो है वो एक स्मॉलर सेंस में हम लोग पढ़ते हैं, ओके। एक सेकंड हो जाओ। चलिए अब मैं आपको examples बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल लिखा है इन्होंने कि a community of people living in the same village, मतलब एक बिरादरी जो किसी एक सेम विलेज में रहती है। अब वहां पे क्या होता है, ये लोग ये लोग सेम जगह, ठीक है, मतलब एक प्लेस में, एक सेम विलेज में रहेंगे तो जाहिर सी बात है जगह सेम ही होगी। उसके बाद मतलब जगह को एक सेम जगह को शेयर करते हैं, सेम लैंग्वेज बोलते हैं, सेम ट्रेडिशंस फॉलो करते हैं, और इन लोगों का इतिहास जो है वो भी सेम ही रहता है, ठीक है। समझ आई?
समझ आई? चलिए अब नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो एग्जांपल है, सॉरी नेक्स्ट एग्जांपल में पूछा है कि another example is a community of people. Community क्या है? Community of people, community of people मतलब ग्रुप ऑफ पीपल भी आप लोग बोल सकते हो, डोंट वरी। ओके, नेक्स्ट जो एग्जांपल बताई गई है community की वो ये कि वो ग्रुप ऑफ पीपल जो फॉलो करते हैं सेम रिलीजन को, ठीक है, जैसे for example Christian, Islam, Hinduism, Buddhism, है ना। तो मतलब जो लोग सेम रिलीजन को फॉलो करते हैं उनको फिर उस तरह की community बोला जाता है। जैसे जो लोग <clears throat> मुस्लिम community को, जो बंदे मुस्लिम हैं वो मुस्लिम community के अंदर आ जाते हैं, जो हिंदू है वो हिंदू community के अंदर आ जाते हैं, जो क्रिश्चियन है वो क्रिश्चियन community के अंदर आ जाते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, ये लोग भी एक same belief, ritual, scripture and moral values को शेयर करते हैं आपस में। क्लियर है? क्लियर है? अब आप एक चीज, मतलब आप एक चीज बार-बार मतलब आपको खटक रही होगी जो साइंस और कॉमर्स वाले होते हैं कि भाई शेयर करने का क्या मतलब है, ये कौन सा सुबह उठ के हमें प्रवचन दे रहे होते हैं। भाई ऐसा नहीं है। देखो अब डेली बेसिस पे ये जो बिलीफ, रिचुअल, स्पिरिचुअल, इनका ये आपको सिखाए जाते हैं। जैसे अ, अगर हम बात करें बिलीफ सिस्टम की, तो मतलब आपको बताया जाता है कि पूजा पाठ करना है, ठीक है, भगवान जी होते हैं, वैसे डिफरेंट डिफरेंट जो रिलीजन्स होते हैं उनमें बताया जाता है कि भाई ऐसा करना है, ये होता है, ठीक है। तो ये हमें सिखाया जाता है बचपन में, सो that कि हमें पता है। इसीलिए तो आप लोग आ, मतलब मंदिर, मस्जिद या गुरुद्वारा में जाते हो, तो ये चीज़ें सिखाई गई है ना। अगर आपको पता ही नहीं होता तो शायद आप लोगों को उतनी इंपॉर्टेंस का एहसास ही ना होता। ओके, तो ये, और उसके बाद रिचुअल्स। अब देखो जिस भी आप रिलीजन में हो, आपको, आप ऑलरेडी आपको देख देख के आपको या बोल बोल के आपको पता लग जाता है कि हम लोग इस इस तरह से चीज़ों को, रिचुअल्स को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें मॉरल वैल्यूज़ की, तो मतलब जो भी अच्छी बातें होती है वो भी हमें सिखाई जाती है। तो इस तरह से हम लोग जो चीज़ें पढ़ रहे हैं इसमें क्या है कि मतलब जो हम चीज़ें या तो अपने एंसेस्टर, मतलब जहाँ तो हम अपने एल्डर से सीखते हैं, ओके, जहाँ हमें शेयर की जाती है, ठीक है। तो अगर हम लोग हिंदू community है तो हिंदू community में जिस तरह से भी वैल्यूज़ या बिलीफ्स या जो भी होते हैं वो हमें सिखाए जाते हैं, सीखते हैं हम बचपन से, ठीक है। जैसे बच्चा होता है छोटा, उसको बोलते हैं चलो जी भाई हाथ जोड़ो, है ना, तो माथा टेको, ये करो, ये क्या है, ये आप लोगों के बिलीफ ही से तो है, ठीक है। चलो बड़ा है, चलो इनके पाँव छुओ, ये क्या है, ये वैल्यूज ही तो है, ये मॉरल वैल्यूज ही तो है। तो ये सारी चीजें जो है वो, अब जैसे हम लोग हिंदू हैं तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पाँव छूते हैं। अब जो मुस्लिम है वो क्या करते हैं, सजदा करते हैं, है ना। तो मतलब कहने का ये कि डिफरेंट डिफरेंट जो कम्युनिटीज होती है वो अपने अपने अकॉर्डिंगली अपने जो भी सोशल बिलीफ्स हैं और मॉरल वैल्यूज जो है वो शेयर करते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ तक? चलिए अब जो अगला एग्जाम्पल है क्या लिखा है यहाँ पे कि community जो है, community क्या करता है, may share a sense of place situated in a given geographical area. अब जैसे फॉर एग्जांपल इन्होंने क्या बोला है कि community हम लोग सेंस ऑफ प्लेस को भी बोला जाता है, बोल सकते हैं, ठीक है, जो लोग किसी गिवन ज्योग्राफिकल एरिया में रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इन्होंने कहा कंट्री, विलेज, टाउन या नेबरहुड। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करें तो जैसे मैं बाहू फोर्ट से हूँ, ठीक है, मतलब हम लोग बाहू फोर्ट से हैं, तो अब अगर मैं किसी अलग जगह चला जाता हूँ तो वहां पे अगर मुझे, मैं चंडीगढ़ चला गया, चंडीगढ़ में अगर मुझे कोई बाहू फोर्ट या जम्मू का बंदा मिलता है तो उसके साथ एक अलग से अपनापन होता है। मतलब चाहे मैं उसको जानूं या ना जानूं, चाहे मैं उसको जानता हूं या नहीं जानता हूं, बट अगर मुझे पता लगे ना यार ये बंदा जम्मू का है, तो आपस में एक अलग तरह के इंटरेक्शन और अलग तरह का एक स्वभाव हो जाता है। ऐसा लगता है ये अपना बंदा है यार, होता है ना, ये वही चीज़ यहाँ पे बोली हुई है, ठीक है। तो मतलब ज्योग्राफिकल एरिया के हिसाब से भी उस, उस, उस सेंस ऑफ प्लेस को भी सिचुएट किया गया है इस community में, ठीक है। चलिए community, देखो हम लोग जो community पढ़ रहे हैं ना, community is not a single and single group of people. मतलब हम लोग, हमारे बिलीव्स, हमारी जगहें, हमारे एक्शन इंटरेक्शन के बेसिस पे डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज होती हैं, ओके, वही चीजें हम लोग पढ़ रहे हैं। तो I hope कि आपको समझ आ रहा होगा। देखो अब एक और एग्जांपल, देखो हमने अभी तक जो एग्जांपल्स पढ़ी ऊपर, उसमें हमने पहले सेम विलेज में जो लोग रहते हैं, ठीक है, वो एग्जांपल पढ़ी, ठीक है। फिर हमने दूसरी एग्जांपल community की पढ़ी कि जिन लोगों, जो लोगों के सेम रिलीजन्स हैं वो, फिर हमने पढ़ा कि सेम प्लेस, ठीक है, same place in term of country wise, state wise, ठीक है, वो चीज़ है। अब हम पढ़ेंगे अनदर जो एग्जांपल है community की, वो ये कि community, community ऑफ पीपल, मतलब ग्रुप ऑफ पीपल जो लोग who uses social media such as Facebook, Twitter, Instagram, है ना, तो ये लोग क्या करते हैं, they share a sense of place based on their social interaction, interest and network, ठीक है। अब बेसिक इन्होंने बोला है कि वो सारी community, वो सारी community जो लोग सोशल मीडिया को यूज करते हैं, ठीक है, जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, अब ये लोग क्या करते हैं, ये लोग उस सोशल मीडिया की जगह को, ठीक है, उस सोशल मीडिया की सेंस को ये लोग शेयर करते हैं, ठीक है, ऑनलाइन इंटरेक्शन के लिए, अपने इंटरेस्ट के लिए या नेटवर्क के लिए। तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है ऑनलाइन community, है ना, सोशल मीडिया community. क्लियर है, क्लियर हुआ यहाँ तक? इसी तरह से नेक्स्ट हम बढ़े तो यहाँ लिखा है community में हैव इंटेंट। इंटेंट होता है इरादा, ठीक है, इरादे, बिलीफ होता है विश्वास, रिसोर्सेज आपको पता ही है, प्रेफरेंसेस भी आपको पता है, ठीक है, needs and risk in common, ठीक है, ये सब चीजें कॉमन होती हैं community में। मतलब community में जो पीपल्स होते हैं, लोग होते हैं, उनके इरादे, उनके बिलीफ, उनके रिसोर्सेज, उनके प्रेफरेंसेस, उनकी ज़रूरतें, उनके रिस्क, ये सब कुछ कॉमन होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि उनके जो आइडेंटिटी है उन पार्टिसिपेंट्स की, जो मतलब ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं वहां पे, उनकी आइडेंटिटी को इफेक्ट करता है। और साथ में उनके अंदर क्या होता है, a degree of cohesiveness. Cohesiveness का मतलब होता है एकता, एकजुटता, एकजुटता, ठीक है। अगर हम इंग्लिश में बोले तो बोलते हैं इसको यूनिटी, ठीक है। मतलब एक community, जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि community वो ग्रुप ऑफ पीपल है जिनके अंदर अपनेपन का एहसास होता है, ठीक है, एक जैसे बिलीफ्स होते हैं, एक जैसे नीड्स होती हैं, ओके। तो उसके बाद क्या है कि उनमें आपस में एक एकजुटता होती है, यूनिटी होती है। वही यहाँ पे मैंने या वही, वही यहाँ पे लिखा हुआ है, वही मैंने एक्सप्लेन करा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अगर हम दूसरी एग्जांपल दें आप लोगों को community की, लोगों की community की, तो बोला जाता है हुआ वर्किंग टुगेदर, मतलब वो लोग जो एक साथ काम कर रहे हैं ताकि एक कॉमन गोल को अचीव कर सके। जैसे for example environmental protection, human right, social justice may have a common intent, belief and resources, ठीक है। जैसे हमने सोशल मीडिया की एग्जांपल दी कि भैया सोशल मीडिया पे लोग जो हैं वो सोशल मीडिया को यूज करते हैं इंटरेक्शन, इंटरेस्ट एंड नेटवर्क के लिए, तो उस group of people who uses social media उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है सोशल मीडिया community, ठीक है। इसी तरह से इन्होंने यहाँ पे एग्जांपल दी है कि भाई एक ऐसी community जिन लोगों का गोल जो है वो सेम होता है। अब वो गोल सेम होना मतलब एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन के लिए, जैसे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि यार हमारी तवी जो है वो बड़ी गंदी हो गई है, तो कुछ एनजीओ, कुछ ग्रुप ऑफ पीपल है, वो लोग काम कर रहे हैं ताकि तवी को साफ किया जाए, है ना। है लोग अलग-अलग है, कोई कहीं से है, कोई कहाँ से है, कोई कहाँ से है, लेकिन उनका पर्पस सेम है, गोल सेम है। तो वो क्या करता है, आपस में सारे लोग एक मिलके एक जो अच्छा काम जो है वो कर रहे हैं, तो इसको क्या बोला जाता है, ये भी एक community होगी, है ना। क्या बोलेंगे इसको, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन community आप इनको बोल सकते हो। अब कुछ लोग जो है ना वो ह्यूमन राइट, उनको लगता है कि यार लोगों के साथ भेदभाव बड़ा हो रहा है, है ना, तो हम इनके लिए कुछ करेंगे। तो इस तरह से वो लोग जो किसी कॉमन गोल के लिए एक साथ मिलके काम करते हैं, वो भी अपनी अलग-अलग कम्युनिटीज में, वो भी एक community है, ठीक है, उसे भी हम लोग एक community बोलते हैं। ओके, चलिए अगला एक और आ, बताते हैं आपको example, another example of community of people जिनका सेम प्रेफरेंसेस होती हैं, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं यार, ठीक है। सेम प्रेफरेंसेस, नीड या रिस्क होता है। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे कुछ लोग म्यूजिक लवर होते हैं, है ना, म्यूजिक लवर हो गया, स्टूडेंट हो गया, रिफ्यूजीज हो गए, तो ये क्या है। अब म्यूजिक लवर जाहिर सी बात तो है नहीं कि सिर्फ जम्मू में ही सिंगर होंगे, बाहर भी तो होंगे, लेकिन वो सिंगर सिंगर जब मिलते हैं ना, तो वो सिंगर की community बना देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल प्रोफेशन की अगर हम बात करें, जैसे डॉक्टर की community हो गई, टीचर्स की community हो गई, है ना, तो मतलब इन लोगों का क्या है, इन लोगों का सेम प्रेफरेंसेस हैं, इन लोगों की सेम नीड्स हैं, ओके। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम लोग इनको एक, एक जो community है वो बनाते हैं, मतलब इस बेसिस पे भी community जो है वो बनती है। तो मैं अगेन कह रहा हूँ, community is not a single word या एक सिंगल definition. Community जो है वो different different places, interest, belief, ठीक है, उनके बेसिस पे डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज होती हैं, ठीक है। चलिए क्लियर है यहाँ तक। अब हम बात करते हैं भैया definitions की। तो कुछ इंपॉर्टेंट definition है community की। मैं community आपको बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूँ, मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ भी आया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ आ रहा है तो मेरा हौसला बढ़ाने के लिए आप लोगों ने मुझे मैसेज करना मेरे WhatsApp number 7006332724 पे। अगर आपको अच्छा लगा तो भी मैसेज करना, अगर कोई डाउट रह गया तो भी मैसेज करना, मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चलो अब हम definition पढ़ते हैं। देखो आपको एक चीज बता दूं कि आपको एक क्वेश्चन या तो डायरेक्ट मीनिंग में से आएगा या एक क्वेश्चन आपको डायरेक्ट definition में से आएगा। अब definition में जो इन्वर्टेड कामास में दिया होता है ना भैया, ये एज इट इज वहां पे लिखा होगा, बस आपको मार्क करना है कि किस सोशियोलॉजिस्ट ने ये चीज बताई है या बोली है, ठीक है। चलिए अब पहली जो definition में लिखा है कि नाइनटीन सेंचुरी के जो सोशियोलॉजिस्ट हैं, क्लियर है, जिनका नाम है एफ टॉनिस, इन्होंने डिफाइन करा है community को अपने बुक के अंदर। उस बुक का नाम, सॉरी उस बुक का नाम है community एंड सोसाइटी। अब उसमें इन्होंने क्या बोला है कि ये जो community है इज एन ऑर्गेनिक, ठीक है, natural kind of social collectivity, ठीक है। ऑर्गेनिक क्या होता है? ऑर्गेनिक होता है नेचुरल, आप बोल सकते हो, ठीक है। Natural kind of social collectivity मतलब एक नेचुरल काइंड ऑफ टाइप की सोशल कनेक्टिविटी होती है जिन मेंबर्स में, और जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं किसके through? By sense of belongingness, मतलब अपनेपन के एहसास से जो लोग नेचुरली सोशली जुड़े होते हैं, ठीक है, तो उस wide range of human activities को हम लोग क्या बोलते हैं? Community, ठीक है, क्या बोलते हैं? Community. क्लियर है। चलिए नेक्स्ट जो definition है इसमें लिखा है कि अनदर सोशियोलॉजिस्ट जिनका नाम है रॉबर्ट रेडफील्ड, इन्होंने सोसाइटी सॉरी community के बारे में, community के लिए इन्होंने दो वर्ड्स जो हैं, दो वर्ड्स में एक्सप्लेन करा है, एक है लिटिल, दूसरा है ग्रेट। अब लिटिल और ग्रेट community में इन्होंने डिफरेंशिएट करके community को एक्सप्लेन करा है। अब लिटिल community में इनका आ, किस चीज को ये लोग डिनोट करते हैं, रेफर करते हैं, the one which is homogeneous. अब लिटिल community में ये उस चीज को डिनोट कर रहे हैं जहां पे चीजें हमेशा एक जैसी होती है, जैसे फॉर एग्जांपल विलेज या ट्राइब। अब विलेज एंड ट्राइब्स की अगर हम बात करें, वहां पे क्या है भाई, एक जैसे लोग हैं, एक जैसा पहनावा है, एक जैसा खेती बाड़ी है, कुछ डिफरेंस तो है नहीं। और होमोजेनियस का मतलब होता है सेम।
होमोजीनियस का मतलब होता है सेम। ओके, तो यहाँ पे क्या लिखा है कि little community is the one, वो है जहाँ पे सबको सेम होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों का विलेज हो गया, ट्राइब्स हो गए, और वहीं पे अगर दूसरी इन्होंने कहा है while as great community, great community को इन्होंने किस फीचर के साथ आ, मतलब करेक्टराइज करा है, करेक्टराइज्ड बाय हेट्रोजेनिटी। हेट्रोजेनियस होता है डिफरेंस, ठीक है। देखो होमोजेनियस वर्ड है सेम, और हेट्रोजेनियस मतलब होता है डिफरेंट, अलग अलग, ठीक है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ग्रेट community में क्या-क्या स्पेशलिटी है, क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इसके ग्रेट community के। इसमें सबसे पहले तो स्पेशलाइजेशन होती है, मतलब ये कि एक बंदा जो है वो किसी पर्टिकुलर चीज में स्पेशलाइज होता है। जैसे फॉर एग्जांपल इंजीनियर हो गया, डॉक्टर हो गया, है ना। तो गाँव में क्या होता है, गाँव में सारे लोग 90% खेती बाड़ी करते हैं, ओके। लेकिन ग्रेट community में क्या होता है कि एक स्पेशलाइजेशन आ जाती है लोगों में। उसके बाद and complex division of labour. Complex division of labour का मतलब ये कि एक ऐसी जगह यहाँ पे लोगों का कमाने का, लिविंग जीने का different different sources of, different different sources है, मतलब लोग डिफरेंट डिफरेंट काम करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल भाई कोई सिटी में क्या होता है, कोई लोग बिजनेसमैन है, कोई लोग, uh, कोई लोग एक्टर हैं, कोई लोग इंजीनियर है, कोई लोग डॉक्टर हैं। तो वो सारा चीजें किसके अंदर आता है, आता है आप लोगों का डिवीजन ऑफ लेबर के अंदर। और जहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेशन होते हैं तो वहां पे वर्ड लगाते हैं कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो ये किस में आता है, लाइक सिटीज, ठीक है। तो मतलब इन शॉर्ट इन्होंने लिटिल जो है वो विलेज के लिए इन्होंने बोला है, और वहीं पे अगर ग्रेट की बात करें तो वो इन्होंने सिटी के लिए एक्सप्लेन करा है। क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट? चलिए अगला जो है डेफिनेशन की अगर हम बात करें, अगले डेफिनेशन में लिखा है Bogardus says community is a social group. Community जो है वो एक सोशल ग्रुप है जिसमें एक हद तक एक डिग्री होती है, ठीक है। कौन सी वाली, we feeling वाली, मतलब अपनेपन का एहसास, ठीक है, जो लोग एक पर्टिकुलर एरिया, गिवन एरिया में रहते हैं, ठीक है, क्लियर है। चलो वहीं पे नेक्स्ट अगर हम बात करें तो किंग्सले डेविस, भाई आपको सेम एज it is इसी तरह से याद करना जो इन्होंने लिखा हुआ है, क्योंकि यही लाइन आप वहां पे लिखी जाएगी और आपको सिंपल नीचे बोगार्डस जो है वो टिक करना है, तो आपका एक नंबर पक्का। अब किंग्स, किंग्सले डेविस ने क्या कहा है कि society is a smallest territorial group that can embrace all aspect of social life. मतलब कि community जो है वो एक स्मॉलेस्ट टेरिटोरियल, टेरिटोरियल का मतलब होता है आप लोग इन शॉर्ट एरिया को बोल सकते हैं, ठीक है, ठीक है। टेरिटोरियल वर्ड बेसिकली टेरिटरी से बड़ा बना हुआ है, ठीक है। तो अगर हम इसे लैंग्वेज, कॉमन लैंग्वेज में पढ़े तो इसको आप लोग एरिया भी बोल सकते हैं, ठीक है। मतलब ये कि community जो है वो एक स्मॉलेस्ट टेरिटोरियल ग्रुप है और एम्ब्रेस, जो एम्ब्रेस का, एम्ब्रेस का मतलब होता है कवर करना, ठीक है, जो कवर करता है क्या, all aspect of social life, मतलब सोशल लाइफ के जितने भी एस्पेक्ट्स होते हैं उन सबको कवर करता है। क्लियर है? इसी तरह से आगे अगर हम बात करें मैकाइवर की, मैकाइवर ने बोला है कि community जो है is an area of social living marked by some degree of social cohesiveness, ठीक है। जैसे बोगार्डस ने कहा कि community जो सोशल ग्रुप है किस, जिनके, जिनमें आपस में क्या होता है, एक अपनेपन का एहसास होता है, बी फीलिंग। उसी तरह से मैकाइवर ने कहा कि community जो है ये एक लिविंग, मतलब एक पर्टिकुलर एरिया के सोशल लिविंग मतलब ग्रुप ऑफ पीपल्स होते हैं जो किस चीज़ से जाने जाते हैं, किस चीज़ से उनको मार्क किया जाता है, सम डिग्री ऑफ कोहेसिवनेस, मतलब एकजुटता के बेसिस पे, ठीक है। इनमें आपस में एक बहुत एकता या एकजुटता होती है। उसी तरह से आरिपाक ये लिखते हैं कि community जो है इन द ब्रॉडर सेंस, अगर इसे ब्रॉडर सेंस टर्म में अगर इसको बोलें तो इसका क्या है, अपना स्पेशल, स्पेशल स्पेस वर्ड से बना हुआ स्पेशल है, ठीक है, एंड ज्योग्राफिकल कॉनोटेशन, ठीक है, मतलब ज्योग्राफिकल कॉनोटेशन का मतलब होता है डोमिनेशन, डोमिनेशन मतलब एक जो community होती है, अगर ब्रॉडर सेंस में अगर बात करें तो इसका पर्टिकुलर स्पेस या पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल जगह पे इनका अपना एक डोमिनेंस होता है। बिल्कुल सही बात है। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारे ऐसी जगहें हैं जहाँ पे सपोज करो एक ही जात के ज़्यादा लोग रहते हैं तो ऑब्वियसली उनका थोड़ा डोमिनेंस रहता है उस एरिया में। ओके, तो इस तरह से इन्होंने चीज़ों को एक्सप्लेन करा है। लेकिन मैं आपको देखो, इन बंदों ने, ये सोशल साइंटिस्ट जो होते हैं ये अपने हिसाब से चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं और हमें इन्होंने इन्वर्टेड कामा में लिखा होता है, तो हम जिस तरह से इन्होंने डेफिनेशन ऊपर लिखी होगी, इनके नाम नीचे होंगे, हमको टिक मार्क करना है। ओके, तो इन्होंने जो चीज़ें लिखी हैं मैंने आपको ऑलरेडी बता दी बता दी हैं, ऊपर सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको community जो है वो पूरा अच्छे से एक्सप्लेन भी हुआ होगा। तो आज का लेक्चर हम यहीं पे ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट जो है वो हम टाइप्स पढ़ेंगे, ठीक है। अभी इसको कोशिश करेंगे हम लोग अपने पेड बैच में जितनी जल्दी हो सकता है ख़त्म करेंगे। देखो मैं आप लोगों को एक चीज़ लास्ट में बताना चाहता हूँ, जितने भी लोग लास्ट में लास्ट तक जिन्होंने ये वीडियो देखा है, मैं उनको सिर्फ ये बोलूँगा आप लोगों से, हम लोग, मैंने जो आप लोगों के लिए पेड बैच जो स्टार्ट करा है फीमेल सुपरवाइजर के लिए, जो पेड कोर्स हमने स्टार्ट करा है, मैं उसमें खुद अपने पढ़ाने की कोई फीस नहीं ले रहा। ये ट्रिपल नाइन जो मैं आप लोगों से चार्ज कर रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ हमारी ऐप की होस्टिंग का प्राइस है, प्लस जो लोग आप लोगों के लिए इतनी खूबसूरत पीपीटीज बना रहे हैं ये उनकी सैलरी है, क्योंकि 10 से 15 लोग जो हैं वो आ, मतलब कंपनी में वर्क कर रहे हैं, जिनका अराउंड वन टू फाइव लाख, मतलब एक डेढ़ से लेकर दो तक लाख का उनका खर्चा चला जाता है। तो बस वो सारी एज अ होल चीज़ों का एक्सपेंसेस कवर करने के लिए मैं सिर्फ आप लोगों से ये ट्रिपल नाइन चार्ज कर रहा हूँ। अदरवाइज, और साथ ही में आपको इस पेड कोर्स में पूरा कंप्लीट कोर्स हम लोग करवाएंगे with video lectures, notes, MCQs.
तो मेरी तरफ से अगर मैं सपोज करो मुझे अगर करना होता तो मैं डेफिनेटली फ्री में कर देता, लेकिन अगर मुझे पूरा सिस्टम चलाना है तो मनी इज़ इम्पोर्टेंट, तो मैंने आपको लास्ट में बोल दिया। बाकी आपने अगर आप हमारा कोर्स ज्वाइनिंग करा तो आप लोग मैसेज कर सकते हैं मेरे WhatsApp number 7006332724 पे, और आपको सिंपल लिखना है सुपरवाइजर कोर्स। जैसे आप सुपरवाइजर कोर्स लिखोगे आपको सारी सारी की सारी लिंक्स जो है वो मिल जाएंगे। ओके, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.